दोस्तों, शर्मा फैब्रिकेटर्स एन इरेक्टर्स आपका स्वागत करता है। हम पर ही नहीं, हमारे परिवार पर भी पड़ेगा। तो आईए जानते हैं अपने प्रोजेक्ट से जुड़े विभिन्न खत्रों और उनके बचाव के उपायों के बारे में। और इनके सही इस्तमाल के नियम निर्देश कुछ इस प्रकार है। काम करते वक्त सेफटी शूज पहनने से आपको चलने में आसानी होगी और आपके पैर सुरक्षित रहेंगे। साइट पर हमेशा सेफटी हेलमेट जरूर पहने। इससे उपर से गिरने वाली वस्तु से आपका बचाव होगा। काम के दोरान रिफ्लेक्टिव जैकेट हमेशा पहननी चाहिए। ताकि आपको दूर से ही देखा जा सके और आपको किसी हाथसे के पहले ही आगा किया जा सके। ग्राइंडिंग मशीन, कटिंग मशीन या गैस कटिंग मशीन पर काम करते वक्त सेफटी ग्लासस पहनना ना भूलें। ये आपकी आँखों को सुरक्षित रखते हैं। अपने हाथों को छोटी मोटी चोट से बचाने के लिए हैंड गलव्स का ज़रूर इस्तमाल करें। मशीन का प्रयोग करते वक्त या फिर जहां कहीं तेज आवाज आती हो, वहां अपने कानों की सुरक्षा के लिए इयर प्लग्स का इस्तमाल किया जा सकता है। उंचाई पर काम करना, उंची जगह काम करते समय, सेफ्टी हारनस या सेफ्टी बेल्ट पहनना अनिवार्य है। क्योंकि उंचाई पर दुरहटना जानलेवा हो सकती है। किसी उंची जगह चड़ते वक्त केवल सुरक्षित सीडी का ही इस्तमाल करें। और ध्यान रहे, चड़ते वक्त या तो सीडी को आपके सहकर्मी ने मजबूती से पकड़ रखा हो, या फिर वो रसी या तार से बंधी हों। किसी भी बॉक्स, ड्रम, आधी असुरक्षित चीजों पर ना चड़ें। उँचाई पर काम करते समय अपने टूल्स लापरवाही से ना रखें। क्योंकि इनके गलती से नीचे गिरने से आते जाते सहकर्मियों को चोट लग सकती है। वेल्डिंग सुरक्षा वेल्डिंग करते समय, वेल्डिंग हेलमेट और दस्तानों को ज़रूर पहने। आनी जाने के रास्ते पर वेल्डिंग का काम न करें। और रास्ते को हमेशा साफ और सुरक्षित रखें। ध्यान रहे, अगर आप उचाई पर वेल्डिंग कर रहे हों तो नीचे सीमाक शेत्र निर्धारित करें और उचित साइन बोर्ड का इस्तमाल करें। वेल्डिंग मशीन के होल्डर्स, लीड्स, क्लैम्स और ग्राउंडिंग को इस्तमाल से पहले जांच लें। सभी वेल्डिंग मशीनों के कनेक्शन में ELCB का इस्तमाल ज़रूरी है। इससे आपको पूर्ण सुरक्षा मिलती है। वेल्डिंग करते समय नियास पास के equipment की सुरक्षा के लिए उसे ठीक से ढख कर रखें। ज्वलनशील वस्तों जिनमें आग पकडने का खत्रा हो जैसे पिट्रोल, डीजल, गैस सिलिंडर, इत्यादी के नस्दीक वेल्डिंग कभी न करें। गैस कटिंग सुरक्षा गैस कटिंग करते समय बहुत सावधानी से सभी बताई गई बाते और लगाए गई safety science का पालन करें। कभी भी गैस कटिंग गीली और बन जगों पर ना करें। हमेशा खुली और हवादार जगह का ही चायन करें। ताकि आपको सांस लेने में भी आसानी रहे और आसपास के equipment को भी नुकसान न पहुचे। गैस सिलिंडर को कभी भी जमीन पर रोल न करें। इस्तमाल के समय सिलिंडर को निर्धारित ट्रॉली में सीधा खड़ा रखें और कारे के बार गैस nozzle बंद करना न भूलें। अक्सिजन के लिए नीला और acetylene को लाल रंग दिया गया है। ध्यान रहे कारी शुरू करने से पहले oxygen और acetylene pressure adjusting knob 0 पे हो। पहले acetylene torch valve खोलें और उचित spark lighter से ही जलाएं। माचिस या cigarette का इस्तमाल कभी न करें। इसे काला धुआ छटने तक adjust करें और उसके बाद ही oxygen valve खोलें। और उचित law पर set करके ही इस्तमाल करें। ध्यान रहे कहीं से भी कोई gas का रिसाव न हो रहा हो। कारे खत्म होने से पहले acetylene valve बंद करें और उसके बाद oxygen valve बंद करें। इससे backfire की संभावना से आपका बचाव होगा। गैस valve बंद करने के बाद torch valve को भी अच्छे तरह से बंद करने, gas cutting करते समय भी पानी या रेच से भरी बाल्टी पास रखना अनिवार्य है। भारी भार उठाने की सुरक्षा, EOT crane या mobile crane या फिर इस प्रकार के किसी भी उपकरण से भारी सामान उठाते हुए कृपया इन बातों का ध्यान रखें और उनका पालन करें। भार के आकार, वजन और गुरुतवाकर्शिन केंदर को ध्यान में रखते हुए उचित्शम्ता के स्लिंग का इस्तमाल करें। और ये भी सुनिश्चित करें कि स्लिंग का इस्तमाल सही अंगल से किया जाए। भार उठाते वग ध्यान रहे कि भार संतुलित तरीके से उठ रहा हो और उसके फिसल कर गिरने की कोई गुंजाईश न हो जहां काम हो रहा हो वहां हमेशा नजर रखें। क्रेन के रास्ते में कोई रुकावट न हो और भार के नीचे कभी न चलें। ओपरेटर को केवल एक ही आदमी निर्देश दें, बाकी लोग अपनी निर्धारित स्थान से ही निगरानी रखें। जरूरत पढ़ने पर तुरंत उसकी सूचना निर्देश देने वाली ब्यक्ति को दें। अगनी सुरक्षा, वेल्दिंग, गैस कटिंग, इत्यादी की बज़े से आग लगने की स्तिथी में पानी या रेत डाल कर उसे बुझाएं। फायर एक्स्ट्विंगुशर और अलाम को कवर ना करें और ऐसी जगह रखें जहां जरूरत पढ़ने पर आसानी से दिखाई दे सके। आग लगने की स्तिथी में किसी भी ज्वलनशील पदार्थ जैसे तेल, लकडी, कागज, कपड़े या प्लास्टिक घटना स्थल से तुरंध हटा दें। यदि कोई दुरघटना हो या आपको संपत्ति के नुकसान की जानकारी मिले तो आप तुरंध अपने सुरक्षा अधिकारी को इसकी सूच ना दें। विद्युत सुरक्षा अच्छी गुनवत्ता वाले मेटल टॉप सॉकेट और प्लग्स का ही प्रयोक करें और कभी भी सॉकेट में खुले हुए नंगे तार ना डालें। केबल मैनेजमेंट दुरघटना से बचने के लिए जमीन पर केबल ना छोड़े और उनको समेट कर सुरक्षित जगह पर ही रखें। ओपन फ्रेंच हमेशा काम खत्म होने पर फ्रेंच को उचित तरह से बंद करें। ऐसी जगह जहां गिरने की संभामना हो उस जगह फर्ष के खुले हिस्से की उचित तरीके से फैंसिंग करें। सुरक्षित प्रवेश उपर नीचे चड़ने उतरने के लिए बनाए गए सुरक्षित रास्तों का ही प्रयोग करें। ग्रहव्यवस्ता, काम खत्म होने के बाद ध्यान दे कि आपने सारा सामान ठीक से उसकी निर्धारिज जगह पर सुरक्षित रख दिया है। और हाँ स्वच्छता पर विशेश ध्यान दें, कारिक्षेत्र पर गंदगी ना फेलाएं। शिष्टाचार कारिक्षेत्र पर सिगरेट, बीडी, पान, तंबाकू, गुटका, खैनी का सेवन ना करें और यहां बहां ना थुकें। शराब या नशीले पदार्तों का सेवन करके कभी कार्य पर ना आएं। इससे आपको खुदको ही नहीं, दूसरों को भी हानी पहुँच सकती है। साइट पर काम करते समय या मशीन चलाते वक्त मुबाइल फोन का उप्योग ना करें। क्योंकि सावधानी हटी, दोरघट ना घटी। तो दोस्तों शर्मा फैब्रिकेटर्स और इरेक्टर्स आपसे आशा करते हैं कि आप इन दिशा निर्देशों का पालन करेंगे और अपने साथ-साथ सबकी सुरक्षा का ध्यान रखेंगे। याद रखें, आपकी सुरक्षा आपकी जिम्मेदारी है। धन्यवार।